तो आज हम फिर से इसके पहले की जो वीडियोस थी उसको कंटिन्यू करेंगे। इसके पहले के वीडियोस में हमने देखा था कि क्यूब स्ट्रक्चर को किस तरह से सॉल्व करते हैं अलॉन्ग diagonal, ये हमने ऑलरेडी कवर कर दिया है। और उसमें कई कंसेप्ट हमने सीखा है कि किस तरह से equipotential points को फाइंड आउट करते हैं और किस तरह से कंस्टिलेशन को वेरी सिंपल नेटवर्क में चेंज करते हैं। तो हम आज सेकंड टर्म सेकंड पॉइंट करेंगे कि अलॉन्ग टू फेस diagonal, और इसमें हम सीखेंगे कि किस तरह से equipotential पॉइंट को फाइंड आउट करते हैं। Same procedure will be same, only अपने आप को आ, हमें जो अजम्पशंस है, जो हमें अज्यूम करना है, जो हमें कंस्टलेशन को किस एंगल से देखना है, उस पर हमें फोकस करना है। तो हम मान लेते हैं कि जो हमारा फेस diagonal, हमने इस फेस को चूज़ किया है B C H and A, इस फेस को हमने देखा, इस फेस का along to face diagonal, this is the face diagonal, fine, A to C that is the face diagonal. तो हमने इस इस फेस diagonal के क्रॉस resistance की वैल्यू हम फाइंड करेंगे। तो हम ठीक है, तो अभी आज हम जो equipotential पॉइंट इसमें लेंगे वो हम डिस्टेंस के बेसिस पे ले लेंगे कि कौन सा पॉइंट किससे डिस्टेंस कितना है, उसके हिसाब से ड्रॉप वगैरह जो भी है वो पहले हमने देख लिया है। देखिए point A, fine, point A, अब हम क्या करेंगे कि बी पॉइंट ले गए हैं, बी पॉइंट से ए की डिस्टेंस कितना है, वन यूनिट। हम यहाँ पे एज को वन यूनिट मान लेते हैं, किसी भी एज की distance one unit, because this is the cube, so हमने हर एज की डिस्टेंस को ये वन यूनिट मान के देखेंगे। पॉइंट बी की बात करें, पॉइंट बी ए से कितने डिस्टेंस है, वन यूनिट, ओके, और पॉइंट एच ए से कितना डिस्टेंस है, वन यूनिट। इसका मतलब ये दोनों पॉइंट, ये दोनों पॉइंट ए सोर्स से इक्वी डिस्टेंस है, मतलब सेम डिस्टेंस पे है। बी एंड एच ए से सेम डिस्टेंस पे है। हम क्या देखते हैं, तो अब साथ में हमें ये भी देखना पड़ेगा कि ये सी पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है। हम दोनों साइड से चेक कर चेक करते हैं, क्योंकि हमने पहले बताया था कि हमें दोनों साइड के voltage लेवल पे हमें चेक करना होता है कि कितना पोटेंशियल है, उसके बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं कि इक्वी पोटेंशियल है या नहीं है। तो हम पहले बी का डिस्टेंस देखेंगे और एच का डिस्टेंस देखेंगे ए पॉइंट से, तो हम देख रहे हैं कि दोनों डिस्टेंस सेम है, फाइन। ऐसे ही बी और एच का डिस्टेंस सी देखेंगे, सी से देखेंगे, क्योंकि ये हमारा सेकंड टर्मिनल है, सेकंड नोड है, तो सी से देखिए वन यूनिट डिस्टेंस बी का है और सी से एच का वन यूनिट। इसका मतलब इस बी का डिस्टेंस ए से, एच का डिस्टेंस ए से बराबर है। सिमिलरली बी का डिस्टेंस सी से और एच का डिस्टेंस सी से बराबर है। तो इसका मतलब ये दोनों हमारे इक्वी पोटेंशियल आएंगे। तो हम इसको डिफरेंट कलर से बना देते हैं। देखिए point B and point H और इक्वी पोटेंशियल, बाकी सारे पॉइंट्स आप चेक करेंगे, बाकी कोई पॉइंट्स इक्वी पोटेंशियल इसके साथ नहीं आएगा। जैसे हम दूसरा देखते हैं, जी पॉइंट को ले लीजिए। जी पॉइंट का डिस्टेंस ए से कितना डिस्टेंस है, वन टू।
वन यूनिट टू यूनिट, ठीक। ई का डिस्टेंस देखिए वन यूनिट टू यूनिट, इसका मतलब जी और ई का डिस्टेंस हमारा ए पॉइंट से सेम है। सिमिलरली अब इधर से देख लीजिए, जी का डिस्टेंस सी से देखिए one two two unit. Similarly E का डिस्टेंस देखिए वन टू यूनिट, इसका मतलब जी का और ई का दोनों का डिस्टेंस दोनों पॉइंट से, मतलब इधर सोर्स से जो है हमारा सोर्स हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हमने प्लस voltage दिया था, इधर हमने निगेटिव पोटेंशियल दिया था, निगेटिव voltage सेल का हमने निगेटिव टर्मिनल ऐड किया था, इसलिए हम इसको सोर्स बोल रहे हैं। तो पॉइंट ए से डिस्टेंस जी का और ई का सेम है। सिमिलरली पॉइंट सी से डिस्टेंस ई का और एफ का सेम है। इसका मतलब ये दोनों पॉइंट्स भी इक्विपोटेंशियल होंगे। तो हम इसको डिफरेंट कलर से कर देते हैं, point G and point E are equipotential. बाकी आप देखेंगे एफ एंड डी इक्विपोटेंशियल नहीं होगा क्योंकि एफ का डिस्टेंस ए से वन यूनिट है और सी से कितना है वन टू थ्री यूनिट। और डी का देखिए, डी का डिस्टेंस ए से वन टू थ्री गलत हो गया। हमें सेम डिस्टेंस चाहिए, एक सोर्स से दोनों पॉइंट के डिस्टेंस सेम होने चाहिए, और एफ एंड डी के केस में वो, वो सिचुएशन नहीं आ रही, इसलिए एफ एंड डी इक्विपोटेंशियल नहीं होंगे। बाकी जो हमारे चार पॉइंट है, ये दो पॉइंट इक्विपोटेंशियल हो गए एंड ये दो पॉइंट इक्विपोटेंशियल हो गए। इसके आगे हम देखेंगे कि इक्विपोटेंशियल मिलने के बाद हमें किस तरह से सॉल्व करना है। देखिए हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को, इस आ, अगर बी पॉइंट एच के इक्विपोटेंशियल है तो हम इन दोनों पॉइंट को एक पॉइंट मान सकते हैं। हमने इसके पहले, इसके पहले वाले वीडियो में ये सब कुछ एक्सप्लेन किया था और डिटेल में एक्सप्लेन किया था। तो हम क्या करेंगे कि बी पॉइंट को हम एच पे पुट करेंगे, फाइन, ठीक है। सिमिलरली जी पॉइंट को हम ई पे पुट करेंगे। क्लियर हुआ? क्योंकि ये दोनों इक्विपोटेंशियल है, इक्विपोटेंशियल है तो हम दोनों को एक पॉइंट पे बना सकते हैं। सिमिलरली बी और एच इक्विपोटेंशियल तो हम एक पॉइंट पे ड्रॉ कर सकते हैं। तो हम इसका कुछ इस तरह से डायग्राम ड्रा कर लेते हैं। देखिए ये मैंने ड्रा कर दिया है, पॉइंट ए इधर है एंड पॉइंट बी इधर है, point C and point D, point E, F, G and H. इसमें हमने देखा कि point B and H are equipotential and similarly G and E, G point and E point are equipotential. देखिए हमने क्या किया कि इसको यहाँ पे ड्रॉ की, इसको यहाँ पे खींचा, बी को एच पे हमने एच पॉइंट से क्लोज ले आया। तो देखिए स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से, इस तरह से क्लियर हो जाएगा। स्ट्रक्चर हमने बी को एच से क्लोज ले आया। अभी हम क्या करेंगे, बी को एच पे हमें ले जाना है, अल्टीमेटली हमें बी को कहाँ ले जाना है, एच को, इसको और क्लोज ले आएंगे। तो ये आपके समझने के लिए मैंने ये डायग्राम बना दिया, और जी को और भी ई के क्लोज ले आएंगे। क्लियर? तो हम देखिए अब नेक्स्ट, नेक्स्ट, डायग्राम में आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। सारे resistance आर हैं, फाइन।
अब देखिए इस पॉइंट को इस पॉइंट ले आइए, इस पॉइंट को इस पॉइंट ले आना है, तो हम ड्रा करते हैं resistance, आप समझते चलिए। और अब ये हमारा फाइनल सोल्यूशन की तरफ जाएगा। ए टू एच एक resistance है, देखते जाइए अब, ए टू एच, ठीक, resistance वैल्यू आर। अगर ये पॉइंट इस पे आएगा, ये पॉइंट बी पॉइंट अगर एच पे आएगा तो ये resistance इसके पैरेलल में आएगा, ये दोनों एक पॉइंट मान लीजिए, तो ये resistance इसके पैरेलल में, ये resistance इसके पैरेलल में, फाइन, ये resistance इसके पैरेलल में, ये वाला resistance इसके पैरेलल में। देखिए कुछ इस तरह से मैं बना देता हूँ, ठीक, और हमारा ये बी पॉइंट एच पॉइंट पे आ गया। अब देखिए आर आर ये दोनों पैरेलल हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों एक पॉइंट हो गए, और ये जाएंगे कहाँ पे, ये हमारा आर था, C H to C, H to C. अब बी टू सी जो है वो भी इसी पॉइंट से आएगा, because B and H are at single point, fine, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखिए ये दोनों जब एक पॉइंट हो गए और ये दोनों एक पॉइंट हो गए, तो ये resistance और ये resistance पैरेलल में आएगा, तो हम इसको पैरेलल में यहाँ पे बना दे रहे हैं। ये रजिस्ट ये ये पॉइंट क्या होगा, G and E, G and E point, ठीक। अब देखिए अब ये ए टू एफ इसके पैरेलल में कोई resistance नहीं, ये सिंगल resistance है, तो ए टू एफ हमने यहाँ पे बना दिया resistance आर, ये resistance आर, ये टू हो गया एफ। एफ से ई पे देखिए, एफ से ई पे ध्यान दीजिए, ये दोनों पॉइंट जब सिंगल पॉइंट पे आएंगे, ये दोनों पॉइंट इसके जैसे सिमिलरली यहाँ पे था, ये पॉइंट यहाँ पे अगर आएगा तो ये resistance और ये resistance पैरेलल होंगे, ये दोनों एक पॉइंट हो गए। अब ये resistance ये resistance पैरेलल होंगे, तो हमारा जो ये एफ टू ई था कुछ इस तरह से, और एफ टू जी हम इसके पैरेलल बना देंगे कुछ इस तरह से, फाइन। अब G to D, D to G जो है, डी टू ई ये resistance हमारा था, resistance आर, ये वाला resistance, ये वाला resistance इसके पैरेलल में आएगा और ये दोनों एक पॉइंट हो गए, ये देखिए, ठीक। अब ये हमारा जो सी पॉइंट है, सी से एक resistance डी पे कनेक्ट है, ये सिंगल resistance है, तो सी से जो हमारा डी है कुछ इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। ये अपना आ गया सिंपल सर्किट। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, सिंपल पैरेलल कॉम्बिनेशन बना के हम सॉल्व करेंगे और ये इजीली सॉल्व होगा। देखिए हम इसको आगे तक आगे ले चलते हैं। अब इसका हम इक्विवेलेंट ड्रा करेंगे। इक्विवेलेंट देखिए ये आर एंड आर सभी resistance आर हैं, हमने लिखा नहीं है बहुत से resistance पे, तो आप इसको आर समझिए। आर आर पैरेलल में आर बाई टू, फाइन, ये कितना हो गया R by two. R and R parallel में ये कितना हो गया आर बाई टू, फाइन। ये आर resistance हमारा है ही है, अब ये देखिए R and R, R and R, R by R by two, R R कितना हो गया, R by two, R resistance ये है, आर ये है, आर बाई टू। अब इन दोनों के बीच में एक resistance are, because यहाँ पे पैरेलल नहीं है, ये दोनों हमारे ऐसे समझ सकते हैं। जब ये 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 पॉइंट इस पॉइंट पे आएगा और ये पॉइंट इस पॉइंट पे आएगा, अब देखिए ये resistance के पैरेलल में कोई resistance नहीं आएगा, बाकी इन दोनों के पैरेलल में हो जाएंगे, ये दोनों पैरेलल में होगा, ये दोनों पैरेलल में होगा और ये दोनों पैरेलल में होगा। तो आप वैसे देख के समझ सकते हैं। ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा सी, ठीक है। बाकी सारे पॉइंट्स हम ड्रॉ नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें अल्टीमेटली इस सर्किट्स को सॉल्व करके हमें resistance की वैल्यू निकालनी है, तो हम इसको और सॉल्व करते हैं। ओके, तो हमने इस सर्किट को, इस सर्किट को हम कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लिए, कोई आ, कुछ हमने चेंजिंग नहीं किया है, बस इसको एक स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ किया है। देखिए इसको straight line A to C, तो हमने A to A to C हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया, ठीक। R by two, R by two similar है, आर बाई टू, ये आर बाई टू सिमिलर है, R by two, R by two, R and R, सब कुछ सिमिलर है, बस मैंने इसको स्ट्रेट लाइन में ड्रॉ किया है सिम, सिंपल बनाने के लिए, ठीक है। अब इसके आगे हम अब मैं का, मैं इसको हटा देता हूँ, आप सिर्फ इस वाले इस वाले डायग्राम पे फोकस कीजिए, ठीक है, आप इस पे फोकस कीजिए, हम इसको सिंपल सर्किट में सॉल्व करेंगे। अब एक आप यहाँ से ये नोट कर सकते हैं कि ये चीज़ देखिए, ये पॉइंट पे देखिए, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ये पॉइंट देखिए, ये स्टार नेटवर्क है। स्टार नेटवर्क को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, इसको हम कन्वर्ट करेंगे डेल्टा में, देखिए कुछ इस तरह से, ठीक। स्टार को हमने डेल्टा में कन्वर्ट करेंगे बस ईजीनेस के लिए, जैसे कि हम ईजी इसको सॉल्व कर सकें। अब देखिए इसको, आ, इसका आ, इसका resistance कितना होगा, आर वन माने इसका resistance हम जानते हैं। इसको अब star to delta कन्वर्जन में आप आ, हमारे वीडियोस में देख सकते हैं। इसका वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू आर, इसकी वैल्यू आएगी थ्री बाई टू आर, इसकी वैल्यू आएगी थ्री बाई टू आर. या पिछले वीडियो में आप जाके आसानी से देख सकते हैं और बहुत ही आसान है, इसमें कोई डिफिकल्ट नहीं है। मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको star to delta, delta to conversion समझाया है और न्यूमेरिकल्स भी उस पर कराए हैं हमने, ईजी आप देख करके आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसको ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं और सर्किट को कुछ इस तरह से सॉल्व करते हैं। ये हमारा ए हो गया R, R by two, fine. अब ये resistance हम ड्रॉ करेंगे, ये हो गया थ्री आर बाई टू, ठीक है। फिर यहाँ से आगे आर बाई टू, ये वाला अब ये resistance हम ड्रा कर लेते हैं कुछ इस तरह से, थ्री बाई टू आर, ये resistance आर, ये हो गया हमारा सी। अब इन दोनों के बीच में हमारा ये resistance, ठीक, तो हम इसको इस तरह से ड्रा कर लेंगे, थ्री बाई टू आर, ठीक है। अब देखिए ये resistance हमारे सीरीज में, ये दोनों resistance सीरीज में हो जाएंगे, और इसी तरह से ये दोनों resistance हमारे सीरीज में हो जाएंगे, ठीक है। देखिए ये दोनों resistance हमारे सीरीज में, और इसी तरह से ये वाले दोनों resistance सीरीज में, और उन सीरीज में ये हमारे पैरेलल में होंगे। फिर देखिए ये हमारे पैरेलल में, ठीक है। एक एक करके हम करते हैं आसानी से। देखिए इसको हम फिर से ड्रॉ करेंगे, थ्री बाई टू आर ये वाला। अब देखिए ये R plus R by two, R plus R by two आप करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी R plus R by two, R plus R by two equal to three by two R, ये भी आ गया थ्री बाई टू आर, ठीक है। अब यहाँ देखिए R plus R by two, ये भी आ गया थ्री बाई टू आर। अब ये resistance हम ड्रा कर लेते हैं, ये यहाँ पे हो गया और ये यहाँ पे, इसकी value three by two R और थ्री बाई टू आर, ठीक। अब देखिए ये दोनों resistance पैरेलल में और ये दोनों resistance पैरेलल में, समझा। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर ये दोनों वैल्यू सेम है तो हाफ हो जाता है, थ्री बाई टू का हाफ कितना हो जाएगा, थ्री बाई, इसको नीचे लिख देते हैं three by four R. Similarly इसका भी हो जाएगा, इसका भी कितना हो जाएगा, three by four R, okay. तो हम इसको फिर से रीड्रॉ कर लेते हैं। रीड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरह से हमारा ये वाला resistance ये तो सिमिलर बना रहेगा थ्री बाई टू आर, और ये हमारा हो गया three by four R, three by four R, और यहाँ से ये resistance three by four R इसका, ठीक, ये दोनों यहाँ पे कनेक्ट हो जाएंगे, A and A and A and C. Three by four plus three by four, three by four plus three by four R is equal to half हो जाएगा ना, प्लस हो जाएगा ना, three by four plus three by four हो जाएगा थ्री बाई टू। आप इसको करेंगे तो आसानी से आएगा, इसकी वैल्यू आएगी थ्री बाई टू आर, ठीक है। इसको आप आसानी से कर लेना, कोई डिफिकल्ट नहीं है। एक बार मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए three by four plus three by four equal to three by two, resistance R है आर। तो हम इसको फाइनली फिर से ड्रा कर लेंगे, थ्री बाई टू आर वो तो रहेगा ही, थ्री बाई टू आर, इसका कम्बिनेशन कितना हो गया, three by four plus three by four, three by two R. अब देखिए ए एंड सी, ये हमारे फिर पैरेलल कम्बिनेशन, राइट। और पैरेलल कम्बिनेशन का जो रिजल्टेंट आएगा ए टू सी के बीच में जो resistance वैल्यू आएगी ए टू सी, ये आएगा three by two, three by two, half हो जाएगा थ्री बाई फोर आर, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल आंसर आएगा, जो हमारा फाइनल आंसर आएगा थ्री बाई फोर आर, ठीक। तो इस तरह से हम सर्किट को सॉल्व करेंगे आसान तरीके से। और हमने क्या देखा कि इसके पहले हमने ये देखा था कि अलोंग टू diagonal कैसे सॉल्व करते हैं, आज हमने देखा कि अलोंग टू फेस diagonal कैसे करते हैं, ठीक है। हम नेक्स्ट अब ये देखेंगे कि अलोंग टू एजेस किस तरह से इस सर्किट को सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें कुछ है नहीं, बस equipotential points को आप फाइंड आउट करें और equipotential points को एक दूसरे से अटैच करते जाएं और सर्किट को सॉल्व करके सिंपल तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। फाइन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।